आर जी पलवी पॉड़कास्ट के सारे कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब कर दीजे मेरे यूट्यूब चैनल को और सुनते रहे हमारे साथ आज रिहाना परविन जी के लिखी हुई कहानी परजजू एक रहसमे मूर्ती का एपिजट टंबर नाइट फ्रेंड्स कल इसका एपिजट यानि लास्ट एपिजट अपलोड हो जाएगी तो लगा लीजे कान पे हेड़फोन और सुनते रहे हमारी कहानी और हाँ आप लोगों को महालाया का बहुत बहुत हार्दिक शुप कामना है हम लोगों के बिंगॉली कल्चर में है आज से दुर्गापुजा स्टार्ट हो जाती है तो मैं थोड़ा बिजी रहूँगी अगर वीडियो थोड़ा लेट लेट आए भी यानि ज्यादा लेट लेट नहीं होगा लेकिन थोड़ा बहुत लेट आए तो प्लीज माफी चाह लेट पहुच जाए और हाँ दोस्तों लगा लीजिए कान में हेड़फोन तो सुनने में और भी अच्छा लेगा और आप लोग अगर अगर सारे सीरीज नहीं सुनें पीछले वारे सारे सारे सीरीज नहीं सुनें तो उसका लिंक में डिस्क्रिप्शिन बॉक्स आई बटर सब लोग नीचे उतर गए परम सबसे आखरे में था जब वो सीर्यों से नीचे उतरा तो से ऐसा लगा जैसे सीरियों पर कोई है परम ने एक कदम पीछे जाकर सीर्यों को देखा तो स्की चीख निखल गई परम ने देखा कि एक काला साया भागता हुआ नीचे की ओर आ रहा है परम लडखराते हुए एक कदम नीचे गिर गया अरे क्या हुआ परम? गाशी ने परम को संभाला प्राफिसर केत और फादर विन भी पीछे मुर के देखने लगे क्या हुआ? गिर कैसे गए? प्राफिसर केत ने पोचा वो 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 वहां मैंने किसी को देखा परम घबराता हुआ बोला प्राफिसर केत फादर विन और राशी तीनों ही सीरियों पर देखते हैं लेकिन वहां कोई नहीं था प्राफिसर कित ने ऊपर जा कर देखा लेकिन वहां भी कोई नहीं था प्राफिसर कित ने मिस्टर लेवी से भी पोछा लेकिन वहां कोई नहीं था प्राफिसर कित नीचे आ गए प्राफिसर कित बोले वो कोई साया था ना कि इंसान और वो मेरी और भागता हुआ आ रहा था परम थोड़ा घबरा के बोला रिलाक्स परम तुम जाकर सो जाओ राशी ने भी परम को दिलासा दिया राशी ने प्राफेसर केट और फादर विन को उनका कमरा दिखा दिया था इसलिए वे दोनों भी अपने कमरे में सोने चले गए राशी और परम भी अपने अपने कमरे में सोने चले गए मेरे छोटे रिदे में मेरे प्रबो महान की आराद ना करूं तुटे हुए कॉम को मेरे कुमभार के पास लेकर ठीक करने की विंती करूं मिस्टर लेवी अकेले कमरे में जमीन पर बैठे ये भजन कर रहे थे जमीन पर एक सितारे की आकरिती बनी हुई थी जो कि उनके धर्म का ही प्रतीक थी उस पर मंबत्या रखी हुई थी मिस्टर लेवी ने एक किताब खोली फिर उस किताब के दोरा कुछ मंत्र पढ़ने लगे शायद वो किसी को बुला रहे थे कि अचानक एक आवाज कमरे में गुजी कहो मुझे इसके बारे में जानना है मिस्टर लेवी अपने हाथ में एक बाल दिखाते हुए कहते हैं मिस्टर लेवी के पास एक बाल था और वो बाल था मैयूरी का लेकिन इस बात से सभी बेखवर थे क्योंकि इस बिधी में ये काम चुप चाप और चुप के से किये जाते हैं किसी की टोक लगने से काम बिगरने की संभाव न रहती है मिस्टर लेवी उस बाल को बीच मेरे की एक मौमबतिया द्वारा जलाते हैं जैसे ही वो बाल जलता है वैसे उस बाल में से काला धुआ निकलने लगा धीरे धीरे वो धुआ तीन अलग-अलग चेहरों में बदल गया एक चेहरा आम आदमी के जैसा था दूसरा एक आदमी राक्चस और तीसरा एक महीला राक्चस ओ माई गाड डिजास्टर मिस्टर लेवी ने खुद से कहा अचानक सारी मौमबतिया अपने आप बुझ गई उस कमरे के खिरकी दर्वाजे अपने आप खुलने बंद होने लगे मिस्टर लेवी ने तुरंत अपनी बिदी खतम की और अपना सारा सामान समेटा सामान लेकर वे नीचे पहुँचे तो देखा कि रात के दो बज रहे हैं उन्हें नीद नहीं आ रही थी इसलिए वे बहार टहनले चले गए थोड़ी दिर बाद वो अंदर आए और चुप चाप जाकर डाइनिंग रूम में पड़े एक छोटी से सोफे पर लेट गए मिस्टर लेवी काफी देर तक कुछ सोचते रहें और फिर कब उनकी आँख लग गई उनको पता ही नहीं चला अगली शुबाव सुमन जब रसोई घर में जाने लगी तो उसने देखा कि मिस्टर लेवी तो यहीं सोफे पर सो गए है सुमन ने तुरन चाए बना कर एक कप चाए मिस्टर लेवी को दी मिस्टर लेवी को भी ठकावर से थोड़ा आराम मिला धीरे धीरे करके सबी लोग उड़ गए प्राविसर केट और फादर विन सुबा होते ही सबसे पहले मिस्टर लेवी से मिले और उन से पूछा आपको क्या पता चला अपने हमें रात उठाया क्यों नहीं सुमन ने बताया कि आप इहीं सो गए थे जब मैं नीचे आया तो रात के दो बज रहे थे मुझे लगा तुम सब लोग सो गए होगे ऐसे में तुमें जगाना मैंने मुनासिफ नहीं समझा इसलिए मैं बहार ही सो गया मिस्टर लेवी ने कहा चलिए कोई बात नहीं अब नास्ता कर लेते हैं सभी लोग नास्ते के टेविल पर बैठे थे नास्ता करते हुए फादर विन ने मिस्टर लेवी से जानना चाहा की आखिर रात उन्हें क्या पता चला इस पर मिस्टर लेवी ने बहुत गंभीर तरीके से अपने चेहरे को बनाया और कहा मैयोरी के अंदर दो शैतानी ताकत और एक इनसानी ताकत है और इनसान की ताकत भी कोई छोटी मोटी नहीं बहुत शक्तिशाली है हमें काम कर सकते हैं हम उस इन्शानी ताकत को अपने वर्ष में करके उसे पूछ सकते हैं कि आखिर उसने मैयورी के शरीर पर कब्जा क्यों किया और वो क्या चाहती है लेकिन इस काम में बहुत रिस्क है कैसा रिस्क? प्राफिसर कीत ने पूछा मैयورी के शरीर बहुत ही कमजोर हो चुका है और वो पहले भी शायद कमजोर ही थी ऐसे में जब हम उसके अंदर से आत्मा को अपने वश में करेंगे तो उसके लिए आत्मा को शरीर से अलग करना होगा जिसमें मैयूरी की जान इस तरह खींचेगी जैसे उसके अंदर से किसी के मास के टुकरे को निकाला जा रहा हो या फिर उसकी खाल को खीचा जा रहा हो मयूरी को तकलीफ होगी मिस्टर लेवी ने कहा मिस्टर लेवी के मुँझे ये बाते सुन मयूरी की माने उसी समय नास्ता छोड़ दिया और वो रोने लगी आंटी प्लीज आव रोहे मत सब ठीक हो जाएगा काव्या मयूरी की मां के कंदे पर हाथ रखते हुए समझाती है लेकिन मयूरी की मां के आंसो रोखी नहीं रहे थे I'm sorry मेरा मतलब आपको दुख पहुचाना नहीं था लेकिन सच में मयूरी मुश्किल में है मिस्टर लेवी ने कहा सभी लोग मिलकर मयूरी की मां को समझाते है नास्ता करने के बाद मिस्टर लेवी कहते है हमें अब मयूरी से बात करने जाना होगा और तुम सारे लड़के भी उस कमरे के अंदर चलना ये सुनकर दीव, आयूश, गनीशक और परम सोचते हैं हमारा क्या काम डरो मत मयूरी को काबू करने के लिए शड़ी से ताकतवर इंसान की जरूरत है इसलिए तुम सभी लड़के उसे काबू करने के लिए हमारे साथ कमरे में चलना तभी फादर वीन ने पूछा लेकिन बच्चों को कोई खत्रा हुआ तो चिंता मत करो खत्रा नहीं होगा हम दोनों तो वहां रहेंगे ही मिस्टर लेवी बोले सभी लड़कों की जान गले में आ गई थी क्योंकि उन्हें मयूरी से डर लग रहा था लेकिन फिर भी उन्हें इस मुसीबत से चुटकारा तो पाना ही था इसलिए लोग मयूरी के कमरे में जाने के लिए तयार हो जाते हैं दर्वाजा खोलते ही मयूरी अपने शरीर की अलग-अलग आकरिती बना रही थी जैसे ही उसने पलट कर देखा कि दर्वाजे पर इतने सारे लोग खरे हैं वो बूरी तरह चीकने लगी चीकते चीकते उसके आँखों से खोन निकलने लगा ये देगा आयूश और उसके दोस्त बूरी तरह डर दें मिश्र लेवी और फादर वीन अपने धर्म के अनुसार अपना पाट कर रहे थे वे दोनों जितनी ही तेज आवाज में पाट करते हैं मैयूरी उन से अधिक तीज आवाज में चीक ती लेकिन हैरानी की बात ये थी कि मैयूरी की आवाज बिलकुल भी बहार नहीं जा रही थी बहार सभी लोग डाइनिंग रूम में बैटे इंतजार कर रहे थे फादर विन और मिस्टर लेवी के पास अपने बैग थे जिससे मैयूरी मेचली की तरह छट पटाने लगी मैं मार दूँगा इसे चला जा यहाँ से मैयूरी किसी आदमी की आवाज में बोली जाओ सब लोग मैयूरी को पकड़ो मिस्टर लेवी ने प्राफिसर केट की और इशारा करते हुए कहा प्राफिसर केट और आयोश वो उसके दोस्त तुरंत मैयूरी की तरह भागते हैं लेकिन मैयूरी एक कदम दिवार पर चरती है लेकिन ये क्या प्राफिसर केट और आयोश वो उसके दोस्त तुरंत मैयूरी की तरह भागते हैं मैयूरी दिवार पर चरती है लेकिन ये क्या मैयूरी को एक जटका लगता है और वो नीचे जा गिरती है और इसी का फायदा उठा कर आयूश और बाकी लोग मैयूरी को पकर लेते हैं मिस्टर लेवी और फादर विं का अपना पाट जारी था मैयूरी का मौ अपने आप खोल रहा था जिसे मैयूरी के तकलीव भी हो रही थी और उसके आसों निकल रहे थे तब ये ये काला धुआ मैयूरी के मौ से निकला और अच्छानक मैयूरी भिहोश हो गई मयोरी का शरी ढिला हो चुका था वो काला धुआ निकल कर पूरे कमरे में घोम रहा था मिस्टर लेवी ने शीशी से पवित्र जल निकाल कर उस काले धुए पर डाला तो तोई ने एक मानव आकृति ले ली धीरे धीरे वो अपने एक अस्तित्व में आने लगा ये दिरिसे शभी लोग बड़े ही कौर से देख रहे थे उस आदमी के आकृती अजीबी थी लंबी तारी, शरीर पड़ेक लंबा चोगा और सिर पड़ेक लंबी टोपी वो आदमी हस रहा था कौन हो तुम? मिस्टर लेवी ने पुछा तुमने मुझे तो बहार कर लिया लेकि इन उन्हें कैसे निकालोगे मैंने उन्हें जागरित कर दिया है अब तुम मेरा कुछ नहीं बिगार सकते मैं जिस काम के लिए आया था वो काम मेरा पूरा हो चुका है इतना कैकर वो हसने लगा तब ही फादर विन आये और उनके हाथ में एक लंबा सा धागा था फादर विन उस धागे को उस आदमी के चारों और लपीट रहे थे और साथ ही अपना पाट भी कर रहे थे वो आदमी धोड़ा घबरा गया उसका चहरा मुर्छाने लगा और बोला मुझे बाद में काभ कोई फादा नहीं है मेरा काम हो गया है अगर तुमारा काम हो गया है तो तुम्हें बताने में क्या पर Falश और तुम कौन हो और क्या चाते हो मिस्टर लेवी ने पूछा देखते जाओ, अपने आप पता चल जाएगा वादमी बोला, मिस्टर लेवी को अब गुस्सा आ रहा था वे अपने बैक से एक सोफर निकालते हैं फिर वो तीन बार अपने धर्म के किसी वर्ष का पाट करते हैं और वो सोफर बजाते हैं उस सोफर की ध्वनी से अचानक वादमी तूटने लगता है और कहता है रुको, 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 बताता हूँ उसे बंद करो धीरे धीरे उस सोफर की ध्वनी बंद हो जाती है एना नाम जखातिया है, मैं एक प्रोहीत हूँ मैं आज से अजारों वर्स पहले इस दुनिया के अस्तित्व में आया था और अजारों साल से ही मैं इंतिजार कर रहा था अपनी देवी को आजाद करानी का वो आदमी बोला, कौन है तुम्हारी देवी? मिस्टर लेवी ने पूछा लिलीत, देवी हो की देवी पुरोहीत जगातिया ने कहा लिलीत का नाम सुनते ही फादर वीन और मिस्टर लेवी जौग गए और एक साथ बोले क्या, लिलीत? हाँ, आज से कई हजार साल पहले मैं उनका भक्त बना उन्होंने मुझे वो दिया जो ये दुनिया ना दे सकी पुरोहीत ने कहा तो क्या तुम लिलीत को आजाद करने के बात कर रहे थे? मिस्टर लेवी ने पूछा हाँ, वही है मेरी देवी पुरोहीत बोला तुम्हारी इतनी बड़ी देवी को कैद किसने किया भला? मिस्टर लेवी ने पूछा नकुष पुरोहीत बोला पुरोहीत के चेहरे पर गुस्जा था नकुष का नाम सुनते ही वहां मौजूद सभी लोग घबरा गए क्योंकि उनके हिसाब से तो नकुष ने पजुजू को कैद किया था लेकिन ये पजुजू की मूर्ती में लिलीत का क्या रोल है नकुष उसने लिलीत को कैसे और क्यों क्याद किया? मिस्टर लेवी ने पूछा क्योंकि वो जान चुका था मेरा सच वो जान चुका था कि नगर में परजजू सैतान लोगों को परिशान नहीं कर रहा बलके लिलीद कर रही है पुरोहित बोला ये सुनकर सभी लोग सच जानने को आतूर हो गए क्योंकि इतिहास के पन्नों पर केवल पजजू की कैद होने का साक्ष्य मिलता है पुरोहित जगातिया ने सारा इतिहास वैसा ही बताया जैसा ही रावर्ट धेंडरी ने अपनी किताब में लिखा था लेकिन अंत को जोरी था इसे सुनकर सब दंग रह गए जब पुरोहित जगातिया ने उन्हें बताया मैं नकुज की मौत पर बहुत खुस था तो वो प्रकट नहीं हुई मैंने बहुत कोशिश की लेकिन सब भीकार तीन दिन बाद लिलीत मेरे सपने में आई और उसने मुझे अपने कैद होनी की जानकारी दी नहकोश ने लिलीत को एक सौने की मूर्ती में कैद किया था मैं अस मूर्ती को ढूंटा रहा मुझे अपनी बोडिसोने की मूर्ती मिली लेकिन वो बिल्कूल साधरंधी मैंने तिस्टी सौनी की मूर्ती को बहुत फ़्ूंडा लेकिन मुझे वो मूर्ती नहीं मिली लगवक तीस दिनों बाद राजा पार्थियान ने मंदिर का पूर निर्मान करने की खोशना की और उसी दिन से कार्य भी शुरू हो गया जिस दिन से कार्य शुरू हुआ था उसे दिन में मैंने एक वेक्ति पर्थियान के इंद्रित किया और वो था डेरियस नकूश का शा थी वो रोज मंदिर आता और मंदिर के चारह और खोमता मंदिर के टीक पीछे नकोश की समाधी थी देरियस बार बार नकूश की समाधी पर चाता लेकिन देखता कि आस-बास लोग है तो लोट जाता मजे उस बर शख होने लगा कि जरूर कोई बात है लेकिन एक दिन डेरियस फकरा गया अंदिर के निर्वान के चलते रोज शाम को जल्दी सब काम खतम कर सभी श्रमिक अपने घर चले जाते थे और शैनी एक पहारा देते थे और दिन साम ढल चुकी थी जोट की बारिश हो रही थी एशी बारिश आज तक कभी उस नगर में नहीं हुई थी उस दिन अचानक राजा के महल में गुसकर किसी ने उन पर हमला कर दिया ऐसा हमला पहली बार हुआ था जैसे ही उस हमले की खबर लोगों तक पहुँची सभी लोग राजा के महल के बाहर इकटा हो गए अचानक मंदिर में तैनाच सैनिक भी महल आ पहुची मैं भी उस समय वही था राजा का शरीर उनका साथ छोड़ रहा था उन्होंने मुझे अपनी आखरी इच्छ बताई की वो अंतिम बार मंदिर के गर्व ग्रियों में रखा हुआ जल पीना चाते हैं गर्व ग्रियों में केवल मैं ही राजा ही जा सकते थें इसलिए मैं उसी समय भागता हुआ मंदिर में आया और जब मैं जल लेकर वापस जा रहा था तो मुझे कुछ खुदाई जैसी आवाज आई मंदिर के पूर निर्मान की वज़े से मंदिर की काफी जगा टूटी हुई थी किवल करग्रियों को छोड़ कर मैंने इधर उधर देखा कि या वाज कहां से आ रही है जब मैं पीछे की और गया तो देखा कि डेरियस नकूश की समादी को खोद रहा है और जमीन पर पचुजू की सोने की मूर्ती रखी है मैं समझ गया था कि ये वहीं मूर्ती है जिसमें मेरी देवी लिलित कैद है मैं उसे समय भागता हुआ डेरियस के पास पहुचा डेरियस मुझे देखते ही खबरा गया उसने जल्दी जल्दी वो मूर्ती नकूश की समादी में रखने लगा मैं डेरियस को धका दिया और उस मूर्ती को निकाल नहीं बाला था कि अचानक मंदिर की एक मिनार मेरे और डेरियस के उपर आगिरी वो मिनार पत्थर की थी मैंने वहीं परदम तोर दिया लेकिन मेरी आत्मा जिन्दा रही जिन्दा रहे तो तुम खुद भी लिलित को आजाद कर सकते थे मयूरी की शरीर को पकरने की क्या जरूरत थी मिस्टर लेवी ने कहा क्योंकि एक इंसानी शरीर का इस्तमाल करके ही मैं अपनी देवी को पूछ सकता था और साथ ही पजोजू के आवान के लिए भी एक शरीर के जरूरत थी जो अप पूरी हो चुकी है हजारों वर्षों तक मैं अपना शिकार ढूनता रहा लेकिन कोई भी मयोरी के जैसा नहीं था कमजोर, मासूम लेकिन अंदर सिद्री बस पाँच दीन और इतना कहते ही पूरोहित के आत्मा पर बंधा धागा काला पढ़ने लगा और सूख के टूट गया इसके साथ है पूरोहित कहीं गायब हो गया अरे ये क्या? फादर विन एकदम बोले तभी मिस्टर लेवी की नजर आयुष पर परती है और वो चीखते हैं मिस्टर लेवी भाग कर आयुष के पास जाते हैं लेवी की नजर आयुष पर परती है और वो चीखते हैं मिस्टर लेवी भाग कर आयुष के पास जाते हैं आयूश और मैयूरी के होंटे एक दूसरे के होंटों पर रखे थे और वही दूनों सब बातों से अंजान अपने में ही खोई हुए थे मिस्टर लेवी ने आयूश को जटक के खीचा और गुसे में कहा तुम पागल हो क्या? आयूश सब को ऐसे देखने लगा जैसे अभी अभी बेहोश से होश में आया है आयूश के दोस्त भी उसकी ही हरकत देख हैरान थे कि आयूश सब के सामने मैयूरी को किस कैसे कर सकता है? तुमारा तिमाग खराब है? तुम जानते भी हो कि ये मैयूरी है या कोई और? आयूश को डाटता है लेकिन मयृडी और आयूस चुप चाप खड़े ये सब देख रहे थे मयृडी बहुत ही मासूम लग रही थी आयूश अब भी सोच रहा था कि क्या सच में वे ऐसी हरकत कर सकता है क्या सच में वो सब के सामने मयृडी को किस कर सकता है आयूश एक निगा मैयोरी की तरफ देखता है मैयोरी की आँखों में देखकर ऐसा लग रहा था मानो वो कह रही हो कि आयूश मुझे बहुत तकलिफ है मिस्टर लेवी और फादर विन उसी समय वहां से सभी को जाने के लिए कहते हैं लेकिन आयूश बूद बना खरा था आयूश तुमसे अलग से कहना परेगा क्या चलो यहां से फादर विन बोले फादर विन का बस इतना ही कहना था कि मैयोरी की आँखों से जर जर आँसु गिरने लगे मैयोरी की हालत देख मिस्टर लेवी ने कनिश को इशारा किया कि वो मायूश को जबर्दस्ती बाहार लेकर चले सभी लोग बाहार आ गए मिस्टर लेवी ने मैयोरी के कमरे में बाहर से ताला डालने के लिए भी कहा मुझे थोड़ा पानी चाये गला सोक चुका है मिस्टर लेवी बोले राशी सभी के लिए पानी ले आई कनेश्क देव और परम बार बार आयुश की ओर देखते थे और मुस्कुराने लगते तभी मिस्टर लेवी ने तीनों को डांटा तुम तीनों को ये मजाक लग रहा है क्या क्या तुम लिलित के बारे में कुछ जानते हो तुमें ऐसा लगता है कि आयुश ने मयूरी को किस किया है लेकिन शायद तुम इस बात से अंजान हो कि मयूरी के अंदर लिलित शैतान है और उसी ने आए उसको किस किया है कौन है ये लिलीट शैतान राशी ने पूछा फादर विन ने अंदर कम्रे में हुई सारी वारततु के बारे में बाकी लोगों को भी बताया जिसे सुनकर उन्हें भी अचंबा हुआ और उन्हें भी लिलित के बारे में जानना चाहा सभी लोग ने मिस्टर लेवी और फादर विंसे लिलित के बारे में बताने को कहा तो मिस्टर लेवी ने बताया हमारी धर्ती काई कितियास रहा है जिसमें साकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही शक्तियां निवास करती आई है दुनिया के विकास के साथ मानब सब्यता दुनिया के अलग-अलग धर्मों में बढ़ गई और इनसान अपनी मानदाओ के अनुसार अपनी अपनी दिव्य शक्तियों को पूछने लगा जिसे उनको उनकी समस्याओं का हल मिले लगा इन सक्तियों में देवी देवता और फरिस्ते शामिल हैं जो लोगों का भला करते हैं वहीं भूत प्रेश शैतान जैसी शक्तिया भी मौजूद है जो इनसान की दुश्मन है बच्चो जैसे हम लोग इश्वर की संतान हैं वैसे ही सभी शैतानों की मा लिलित को माना गया है बुक अफ जेनिसिस में हमें ये देखने को मिलता है कि इश्वर ने इस दुनिया का निर्मान कैसे किया कि फर्स चैप्टर में देखने को मिलता है कि इश्वर ने इनसान को अपनी छवी में बनाया इश्वर ने एक आदमी और एक औरत बनाए इसके बाद सेकंड चैप्टर में लिखा है कि इश्वर ने इनसान को धर्ती की धूल से बनाया है और उसके उसके सरीर में शांसों की जरिये जान फोग दी मेसोपटामिया सभ्यता में ये कथा प्रचलित थी कि लिलीत इस दुनिया के पहले इंसान यानि आडम की पहली पतनी थी लिलीत आडम संभोग के संबंद में हमेशा ही न जगरा करती थी धीरे धीरे वो हर बात में आडम की बराबरी करने लगी थी एक दिन जगरा इतना बढ़ गया कि लिलीत आडम को इडिन गार्डेन में अकेला छोड़ कर चली गई कुछ फरिस्तों ने लिलीत को समझानी की कोशिश की लेकिन वो अपनी जिद पर अरी रही अंत में ईश्वर ने उसे श्राब दिया कि उसके बच्चे हर रोज खतम होंगे इसके जवाब में लिलीत ने भी प्रन लिया कि वो आडम के वंग्षजों को भी नहीं छोड़ेगी मतलब पूरी मान अब सब भ्यादा को लिलीत ने प्रन लिया था कि जब भी किसी इनसान के घर बच्चा पैदा होगा तो वो आठ दिन के अंदर उस बच्चे को मार देगी इसलिए आज भी बच्चे के जनम के बाद के 6-8 दिन काफी महत्त पूर्ण होते हैं उन दिनों बच्चों को बहुत ही ज्यादा ख्याल रखा जाता है जैसे उसे खुले आसमान में नहीं बठाया जाता भी अनिक प्रकार की मान नताय प्रचलित है जो आज भी लोग करते हैं सिर्फ लिलीत से बचाओ के लिए लिलीत एक नकारात्मक शक्ती है जिसे हवस से जोडा जाता है लिलीत बहुत ही खुबसूरत है ऐसा भी कहा जाता है इश्वर ने एडम और इव को एक फल खाने को मना किया था और इव यानि एडम की पतनी को फल खाने के लिए लिलीत ने साप बन कर उकसाया था तब से ही लिलीत मानवता की दुश्मन बनी परी है लिलीत आदमियों को अपने हुसन और समोहन के जाल में फसा कर उनके संबंद बनाती है और इस प्रकार कई शैतानों को जनम भी देती है इसलिए इसे शैतानों की मा भी कहा जाता है लिलित ना केवल शैतानों को जनम देती है बलकि उसे सभी बुरी शक्तियों और बुरे काम के लिए जाना जाता है इस संगसार में जितनी ही बुरे काम है वो सभी लिलित द्वारा ही उक्साय जाने पर किया जाता है सारे बुरे काम? लेकिन लिलित तो कैद है लहीं बुरे काम आज भी दुनिया में होते हैं देव ने पूछा मैंने बताया ना कि वो शैतानों को जनम भी देती है और वो शैतान भी वहीं काम करते हैं जो लेलित चाहती है मिस्टर लेवी ने कहा मुझे तब इस बात पर हैरानी हो रही है कि आयुष ने मैयुरी को नहीं बलकि एक शैतान को किस किया जब मैयुरी को पता चलेगा आयुष ने ये सब एक शैतान के साथ किया तो उसका क्या होगा इश्क एक मजाकिया अंदाज में बोला बच्चो ये मजाक करने का समय नहीं है तुम्हारी दोस्त मयूरी की जान खत्रे में है तुम अभी लिलित की ताकत का अंदाजा नहीं लगा सकते और हाँ पजजू ये मत भुलो कि मयूरी के अंदर पजजू शैतान भी है तुम लोग सोच भी नहीं शकते कि मयूरी किस दर्ड से गुजर रही है वो शायद तुम लोगों के सामने जिन्दा है इसलिए तुम इत्मिनान से हो लेकिन उसकी तरब तो वहीं जानती है मिश्टर लेवी ने कहा परम और काव्या ने कनिश की और गुस्सें से घुरा क्योंकि सच में ये मजाग नहीं था कनिश को भी खुद पर शर्मिंदगी हुई मैयूरी की माबाब भी बहुत ज्यादा चिन्ता में थे सर अब कैसे भी करके मेरी बेटी को बचा लीजिए मैं आपको बहुत आभारी रहूँगा अब प्लीज जल्द से जल्द कुछ कीजिए मैयूरी के पिताजी ने कहा अब चिन्ता मत कीजिए देखिए ये काम इतना आसान नहीं है कि मैं अकेला या फिर फादर विन के साथ कर सकूँ इसके लिए मुझे खुद को भी काफी मजबूत बनना पड़ेगा मैंने आस से पहले कभी भी सैतान का सामना नहीं किया है और नहीं किसी वेक्ति के शरीर से इतना खतरनाक शैतानी शक्ति को निकाला है ये मेरा पहला अनुभव होगा इसके लिए मुझे अपने स्कॉलर से बात करनी होगी यदि वे मुझे जार फोग किया गया देते हैं तो ही मैं मैयूरी के साथ कुछ कर सकता हूँ क्योंकि हमारे नियम और कानून के हिसाब से हमारी किसी भी जार फोग के द्वारा किसी वेक्ति को जान नहीं जानी चाहिए और मैं नहीं चाहता कि जब मैं जार फोग करूँ तो मैयूरी को कोई खत्रा हो मिस्टर लेवी ने कहा लेकिन सर ऐसे भी तो वो पल-पल मर रही है ना हमें रिस्ट तो लेने ही पड़ेगा पर अमने कहा हाँ, तुमारी बात तो ठीक है लेकिन मैंने बताया ना कि हमारी भी कुछ नियम और कानून है अगर मैयूरी के माबाप इजाज़त देंगे तो हम पेपर पर साइन करा लेंगे अगर ऐसा होता है तो मुझे उपर से आदेश लेने में दिक्कत नहीं होगी लेकिन फिलाल मुझे यहां से जाना है क्योंकि मुझे इस बारे में अपनी स्कॉलर से बात करनी है मिस्टर लेवी ने कहा मिस्टर लेवी और फादर वीन अपना सामान पैक करते हैं और अपनी गारी में बैठते हैं जाते जाते फादर वीन कहते हैं याद रखना किसी भी हाल में मैयूरी के कमरे में ताला मत खोलना उस पुरोहीत ने कहा था कि उसने शैतानों को जाकरीत कर दिया है अब आगे कुछ भी हो सकता है इसलिए तुम लोग अपना ख्याल रखना जहां तक मुझे लगता है कि लिलीत या फिर पजजू मेंसे दोनों ही बिना मैयूरी के शरीर के कुछ नहीं कर सकते इसलिए उस कमरे के आसपास भी मत भटकना और ताला बिलकुल भी मत खोलना वे तीनों चले जाते हैं और इधर सभी लोग टेंशन में आ जाते हैं मैयूरी की मा, मैयूरी के पापा से कहती है एक काम करते हैं, हम अपनी बेटी को भोपाल में दिखा देते हैं वहाँ एक बाबा है, वो इसका हिलाज जरूर कर देंगे मेरी मानों तो हम मैयोरी को घर ले चलते हैं, मुझे तो यहाँ कुछ ठीक नहीं लगता दिन पे दिन बढ़ाए जा रहे हैं, मेरी बेटी को कुछ हो गया तो क्या होगा अरे तुम फिक्र क्यों करती हो, मुझे तो इनकी बातों में सच्चाई नजर आती है मैयोरी के पापा बोले, सच्चाई का क्या करना है, पहले हमारी बेटी ठीक होनी चाहिए पता नहीं कब वो अपने स्कॉलर से बात करेगा और कब वापस आएगा, कुछ पता भी है उनका मैयोरी के मा गुस्से में बोली अरे अंकल आंटी अब बहस क्यों कर रहे हैं, देखिए हम आपके हालत समझते हैं लेकिन इस समय दिमाग से काम लेना होगा मुझे लगता है कि मिस्टर लेवी और फादर वीन ठीक ही कह रहे है हमने मैयोरी की हालत देखी है और हमें नहीं लगता कि मैयोरी के अंदर कोई साधर अनात्मा है जो किसी बाबा से ठीक हो जाएगी और आप उन बाबा के बारे में जानती ही कितना है राशी ने कहा बेटा तुम तो ऐसे कह रही हो कि जैसे तो मिस्टर लेवी और फादर वीन को सदियों से जानती हो मैयोरी की मा गुस्से में बोली राशी को थोड़ा बुड़ा लगा लेकिन उसने बात को संभालते हुए कहा नहीं आंटी ऐसी बात नहीं है लेकिन बातों में एक आकर्षिन भी होता है मुझे नहीं लगता कि मिस्टर लेवी या फादर वीन इस मामले में जूट बोलेंगे बाकि आपकी मर्जी है आपकी बेटी है जैसा आपको ठीक लगे वैसा कर सकती है लेकिन हम भी यहीं चाहते हैं कि मयूरी जल से जल ठीक हो जाए राशी नहीं कहा हाँ अंटी जी अब आप परिशान मत होए देखना भगवान सब ठीक कर देगा नीचे एक मंदीर है आज हम वहीं चलकर मयूरी के लिए प्रातना करेंगे मुझे यकीन है भगवान हमारी प्रातना जरूर सुनेंगे और मयूरी को ठीक कर देंगे बस हमें विश्वास नहीं खोना है कावया ने भी मयूरी की माँ को दिलासा देते हुए कहा मयूरी की पापा भी मयूरी की माँ की तरफ अपने सिर को हां में हिलाते है कि वे वच्चों की बाते मान ले और फिर मयूरी की माता पीता अपने कमरे में चले जाते हैं मेरा तो शुरू से ही मन नहीं था मयूरी को उसके दोस्त के साथ यहां भेजने का लेकिन ना जाने उस काव्या ने आप पर क्या जादू किया आपने हा कर दी मयूरी की मा गुस्से में बोली मुझे थोरी पता था कि मयूरी के साथ इतना सब कुछ हो जाएगा और ना ही उसके दोस्त जानते थे मैंने तो ये सोचा कि हमारी बेटी हमसे ज्यादा कुछ मांगती नहीं है और इस बार भी वो अपनी सहली को लेकर आई है शायद वो खुद संकोच कर रही थी और दोस्त भी उसके बुरे नहीं है अगर बुरे होते तो उसे छोर कर चले जाते लेकिन वे भी उसके साथ नहीं पर है अब तुम चिंता करना छोड़ो और भगवान से प्रातना करो मयूरी मेरी भी बेटी है मुझे भी उसके चिंता है मयूरी के पिता ने कहा दोपर का समय हो चुका था सभी को भूक लग रही थी राशी और काव्या ने मिलकर सबके लिए खाना बनाने रसोई घर में चली गई राशी आंटी के तरब से मैं माफी मांगती हूँ अगर तुमें कोई भी بात बुरी लगी हो तो काव्या ने प्यास कारते हुए कहा अरे नहीं काव्या तुम क्यों माफी मांग रही हो मैं आंटी की हालत समझ सकती हूँ उन पर क्या बीत रही होगी और जिस तरह से उन्होंने रियक्ट किया ये बहुत नॉर्मल है मैं शायद उनकी जगा होती तो इतना बरदास नहीं कर सकती थी आंटी काफी अच्छी है मुझे उनकी बात बगा बिलकुल भी बुरा नहीं लगा मैं दिल से प्रार्तना करती हूँ कि मैयोरी जल्द से जल्द ठीक हो जाए उसी को घर पर भी रुखना था सुमन अकेले घर में रहते हुए डर रही थी वो चाती थी कि कोई और भी उनके साथ घर पर रुख जाए ऐसे में देव ने आंटी के साथ रुखने का फैसला किया तुम्हें सच में कोई परिशानी नहीं है ना पर हमने देव से पूझा हाँ नहीं है मैं आराम करूँगा तुम लोग मंदीर हो कर आओ मैं तो बाद में अकेले भी टहलता हुआ चला जाओंगा लेकिन हमा अंटी को अकेला नहीं छोड़ सकते हैं देव ने कहा ये सबी लोग पैदली मंदीर के दरब बर रह थे सिर पर धूब भी थी लेकिन दिल में केवल मैयोरी की फिक्र मंदीर पहुचते ही सबसे पहले सबी लोग हाथ पैर धोते हैं और पानी पीते हैं लाइन से सबी लोग अंदर जाते हैं हाथ जोड़े और मन में केवर मयूरी का खयाल दिये हैं ये सभी लोग भगवान के दर्शन कर रहे थे तभी उस मंदीर के पंडित जी आ जाते हैं जो पहले भी इश्वचंद्र के घर गए थे राशी और बाकी सभी लोगों को यहाँ देखकर पंडित जी मयूरी के हाल जाना चाते हैं और जब राशी उन्हें मयूरी के सारे बाते बताती है तो वे भी घबरा जाते हैं और भगवान से प्रातना करते हैं कि उस बच्ची को जल्दी से ठीक कर दे वे सभी लोग प्रशाद लेते हैं और वापस घर की ओर आते हैं वापस लोटते हुए रास्ते में एक पीपल का पेर परता है राशी उस पीपल के पेर के सामने रुक कर सभी को बताती है कि यदि इस वरिक्ष के नीचे खरे होकर कोई भी मनुकामना मांगे तो उनकी मनुकामना जरूर पूरी होती है और जब मनुकामना पूरी हो जाए तो बाद में आकर इस पर जल चरहा दे यह सुनते ही आयूश शब से पहले जाकर उस पेर के नीचे खरा होता है और हाथ जोर कर मनुकामना मांगता है आयुष के इस जल्द बाजी को देखकर मयूरी के माता पिता भी हैरान थे कि इस लड़के को मयूरी की बड़ी फिक्र है जबकि मयूरी की बाकी दोस्त भी यही है आयुष के बाकी दोस्त भी मयूरी के माता पिता के चेरे को देख रहे थें कि वे भी काफी अचम्बित है बटाई कर रही थी तभी सुमन को दर्वाजा पीटने की आवाज आई उसने अंदर जा कर देखा कि देव तो सो रहा है तो दर्वाजा किसने पीटा जब सुमन वापस बहार की ओर आ रही थी तो अचानक मयूरी के कमरे का दर्वाजा पीटने की आवाज आई और सुमन बूर पीटने की आवाज इतनी तेज थी कि सुमन को लग रहा था मैं उड़ी अभी दर्वाजे से बहार आ जाएगी। सुमन ने खरके पीछे के खिरके से देव को आवाज लगाई। चार-पांच आवाजों से देव की आँख खुली। तब जाकर उसे भी ऐसास हुआ कि हाँ कोई दर्वाजा पीट रहा है। देव तुरंट खरा हुआ उसने सुमन को आवाज लगाई। आँटी आँटी हाँ बेटा मैं बहार हूँ सुमन बोली। देव बहार की तरफ आया तो उसने देखा कि मयूरी का दर्वाजा खट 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 बोल रहा है। और हिल भी रहा है। देव को उस देर मयूरी के दर्वाजे को देखता है। जब सुमन ने फिर से कहा देव बेटा तो देव का ध्यान तोटा और वो भागता हुआ बहार पहुँच गया आंटी आप ठीक तो है ना देव ने पूछा मैं बेटा मैं ठीक हूँ बस थोरा डर लग रहा है कहीं मयोई ने दर्वाजा तोड़ दिया तो सुमन आंटी बोली नहीं ऐसा नहीं होगा अब डढ और ये मत देव बोला वे दोनों लगवा 15-20 मिनट तक बहारी टहलते रहें धीरे धीरे दर्वाजा पीटने की आवाज भी कम होती गई और तब तक राशी और बाकी लोग भी घर पहुँच चुके थे वे लोग दूर से ही देख चुके थे कि देव और सुमन बहार बैठे हैं लगता है तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं ये लोग काव्या सामने की ओर देखते हुए बोली पास जाकर देखते हैं कि दीव और सुमन आंटी तो डड़े हुए हैं देव भी तेस तेस कदमों से अपनी दोस्तों के पास आता है क्या हुआ तुम लोग बाहर क्यों खरे हुआ अंदर जाता है तो देखता है कि अब तो कोई धर्वाजा नहीं खटखटा रहा आयुश के पीछे बाकि सभी लोग भी थे लेकिन अब स्थिती सामान्य थी अब तो सब ठीक है काव्या ने कहा हा बेटा लेकिन थोड़ी देर पहले लगाता धर्वाजा पीटने की आ रवाज लगाई सुमन अंटी ने कहा चलो अब सब ठीक है परम ने अब ताला पकरते हुए कहा वे सभी लोग अंदर चले जाते हैं राशी दीव और अपनी मा को मंदीर का प्रशाद देती है मैं सब के लिए चाए लेकर आती हूं राशी इतना कहकर किचन में चली जाती है कनिक्ष भी पानी पीने के बहाने के से किचन में जाता है और बार बार टक टकी लगाए हुए राशी को देखता है राशी भी इस बात को नोट कर लेती है और कुछ चाहिए तुम्हें राशी ने पोचा हाँ वो चाय कनिक्ष ने चाय के बरतन में जाकते हुए कहा मैं सब क अब से मैयोडी अब काफी हरकते करेगी वो हमें परिशान करनी की भी कोशिश करेगी लेकिन हमें उसकी हरकतों पर ध्यान नहीं देना है कुछ भी हो जाए वो ताला नहीं खोलना है चाहे मैडी रोए गाए उसकी बातों में नहीं आना है परम ने कहा लेकिन आयुश का ध्या और टूमान कहीं और ही था आयुश, तुम सुन रहे हो ना मैं तुमसे भी कह रहा हूँ क्योंकि मुझे पता है मैंद्धी की आवास लगाएगी और तुम भागे चले जाओगे परम ने कहा आहां ठीक है? आयुश ने कहा तभी परम को ऐसास हुआ कि उसने ये क्या बोल दिया तो कि सामने अंकल और अंटी भी बैटे हुए थे तोनों भी एक दूसरे का मूँ देख रहे थे उन्हें भी दाल में कुछ काला लग रहा था कि लड़का मयूरी के मामले में काफी सेरियस है आखिर ऐसा क्यों सभी लोगों ने चाय पी और कुछ देर बाते की रात का खाना बनाने के लिए सुमन, राश्री और काव्या किचन में चले गए तभी प्राफिसर केत का फोन आया परम ने अपने फोन को स्पीकर पर किया ताकि सभी लोग उन दोनों के बाते सुन बाए परम जी प्राफिसर केत कहिए क्या हुआ प्राफिसर केत बच्चो तुम्हें एक बात बतानी थी परम हाँ बताईए प्राफिसर केत मेरे पास अभी अभी मिस्टर लेवी का फोन आया था वो कह रहे हैं कि उन्होंने अपने स्कॉलर से बात की है और वे एक बार मेरे से मिलना चाहते हैं उसके बाद ही मेरे के एक्सासिजम के इजाज़त देंगे परम अच्छा ऐसा है क्या लेकिन सर मेरे ठीक तो हो जाएगी ना प्राफिसर केत उमीद तो यही है कि मिस्टर लेवी मेरे को ठीक कर देंगे परम मैयूरी के ममी पापा मैयूरी को अपने घर ले जाने की बात कर रहे थे और कहे रहे थे कि वे लोग मैयूरी को वहीं किसी बाबा को दिखाएंगे प्राफिसर केट देखो बेटा मुझे नहीं लगता कि इस समय मैयूरी को इस कमरे से बहार निकानना भी मुनासिफ है में सुना जिस पर पजो जो शेतान हो बाकी तो मैयोडी उनकी बेटी है लेकिन मैं यहीं सला दूँगा जब अभी तर मिस्टर लेवी तक ही मामला है तो फिर कहीं और क्यों ऐसा भी नहीं है कि लेवी और फादर वेन आप से कोई पैसा मांग रहे हो परम हम आपका कहना भी ठ ठीक है चलिए तो फिर आप मिस्टर लेवी और उनके स्कॉलर्स को ले आईए वैसे कब आएंगे वो प्राफिसर कीट वो तो कल ही आ जाएंगे मिस्टर लेवी के बातों से लग रहा था जैसे उनके स्कॉलर्स मैयोडी से मिलने के लिए ज्यादा बेचैन है परम अच्छा ये तो अच्छी बात है जितनी जल्दी हो सके उतना ही ठीक है प्राफिसर कीट ओके बाई टेक कियर मैं उन्हें कल आने के लिए कह देता हूं प्राफिसर कीट इतना कहकर फोन रख देते हैं सुना आप लोगोंने मुझे प्राफिसर कीट के बातों बर ज्यादा भरोसा है वो एक अनुबवी इंसान है पड़म ने कहा प्राफिसर कीट और पड़म की बाते सुनकर मैयूरी की मा भी शान थी चलो सब खाना खालो राशी ने सभी को डायनिंग रोम की तरफ बुलाया सभी लोग एक एक करके कुरसी पर बैठने लगे राशी तुमें पता है कल मैयू करने की जादत दे कनिष्ट ने कहा अच्छा चलो ये भी सही है वे लोग जितना जल्दी करेंगे उतना ही अच्छा है राशी ने कहा इश्वर चंद्र भी घर आ चुके थे और आज उनके हाथ में काफी सारा सामान था अरे इतना सारा सामान क्या क्या लाए हो इसमें सुमहन खाने की प्लेटें लगाते हुए पूछा क्या तुम भूल गई कि कर श्री वितपा मिला है मैंने सोचा कि यहां के हालत ऐसे नहीं है कि हम वितपा शहर जा सकें इसलिए हम सब घर में मिलकर ही कर वितपा देवता की पूजा करेंगे और घर मा इन सब बातों में ध्यान ही नहीं रहा कि कल तो मेला लोगेगा चलो पापा आपने ठीक किया जो यह सामान लिया है अब हम घर में अपना तेवार मनाएंगे आओ पापा आप भी खाना खालो राशी ने कहा इश्वा चंद्रभी सभी के साथ खाना खाने बैट जाते हैं खाना खाकर सभी लोग थोड़ा बाहार टहलते हैं और फिर अपने अपने कमरे में सोने चले जाते हैं आयोश और उसके दोस्त अपने कमरे में लेटे थे यार मैं सोच रहा हूँ कि क्या सच में मिस्टर लेवी मेरी को ठीक कर पाएंगे या अंडी ठीक कह रही है कि उन्हें भोपाल में ही दिखाना चाहिए देव ने सोचते हुए कहा तु पागल है मुझे तो मिस्टर लेवी ठीक लग रहे हैं और हाँ एक बात तो मैं बताना ही भूल गया ये दिखो कनिश ने अपना फोन निकाला और गुगल में पजजू के बारे में सर्च किया और सभी लोग दिखाया हाँ यार गुगल के जानकारी के हिसाब से तो फादर वीन और मिस्टर लेवी ही ठीक लग रहे हैं ये सभी बाते यहिदी धर्म से जुड़ी हुई है तो शायद मिस्टर लेवी ही मदद कर सके परम बोला ओ हो अब तुम लोग बाते ही करते रहोगे या सोगे भी काव्या चिर्चिराते हुए बोली हाँ यार सो जाओ वैसे भी नीन पूरी नहीं हो रही है कनिश्क बोला वे लोग सो गए सोए हुए लगबग आदा घंटा ही हुआ होगा कि कनिश्क राशी की आवाज आई कनिश्क कनिश्क बहार आओ कनिश्क ने करवट बदली और उसे ऐसा लगा भी जैसे किसी ने उसे आवाज दी फिर जब दुबारा आवाज आई तो उसने अपनी आँखे अच्छी से खोली कनिश्क मैं राशी बहार आओ ये तो राशी की आवाज है ये इस समय मुझे क्यों बुला रही है कनिश्क ने समय देखा तो सारे बारा बज रहे थे कनिश्क ने सोचा शायद उसे कोई बात करनी हो इसलिए वो चुप चाब उटकर बहार जाने लगा लेकिन दर्वाजे पर कोई नहीं था अब वो राशी को ढूंता हुआ राशी के कमरे की और गया राशी अपने मां के साथ एक ही कमरे में सोती थी कनिश्क ने खिर्की से देखा कि राशी तो बेखवर सो रही है कनिश्क को लगा कि राशी उसके साथ मजाग कर रही है इसलिए कनिश्क ने खिर्की से ही राशी से हलके हलके पुकारना शुरू किया लेकिन राशी तो बेखवर सो रही थी उसे समय कनिश को ऐसा मैसूस हुआ जैसे किसी ने उसके कंधे पर हाथ रखा जैसे ही उसने पलट कर देखा तो कोई भी नहीं था बिस एक हावा का जोका था और वो जोका भी सिर्फ कनिश के मुँँ पर लगा कनिश ने आसपास देखा कि परदी तो ऐसे के ऐसे ही है जाहा लेकिन गलती से उसके हाथ से खिर्की के पास मेज पर रखा जग गिर गया जग गिरने की आवाज से राशी की आँख खुल गई और उसकी नजर सीदे खिर्की पर गई उसने देखा कि कोई खड़ा है लेकिन इस समय कौन राशी ने एक नजर घरी के ओर देखा तो पौने बारा बज रहे थे वो उठी और बहार आई कनिश्ट वापस अपने कमरे के ओर जा रहा था राशी ने कनिश्ट को आवाज लगाई कनिश्ट पीछे मुरने से डर रहा था इसलिए उसने अपने कदमों की चाल तेज गर दी अरे कनिश रुको तो क्या हुआ इतने रात को तुम यहां क्या कर रहे हो राशी भी तेज तेज कदमों से उसके पीछे गई और उसका हाथ पकर लिया कनिश्ट ने पीछे मुर कर देखा तो सच में राशी ही थी कनिश्ट ने रात भरी सांस ली और कहा थैंक गोड तुम ही हो मैं ही हूँ? उसे क्या मतलब? और कौन था यहां पर? राशी ने पूछा अभी एक हवा का जोका आया और वो सिर्फ मुझे महसूस हुआ अच्छा यह बताओ क्या तुमने थोरी देर पहले आकर मुझे आवाज दी थी? पनिश्ट ने पोच्छा मैं इतने रात को तुम्हें आवाज क्यों दूँगी? मैं तो अपने कमरे में सो रही थी शरारत कर रही हूँ इसलिए मैं तुम्हारे कमरे की दरफ आया लेकिन तुम तो सो रही थी और फिर मुझे ऐसास हुआ कि किसी ने मेरे कंदे पर हाथ रखा जैसे ही मैंने पीछे मुर कर देखा तो कुछ भी नहीं था बस एक हवा का जोका जो सिर्फ मेरे चहरे पर लगा कभी मेरा ध्यान मेरी के ओर गया और मैं खबरा गया कनिश ने कहा अच्छा चलो ठीक है अब जाकर सो जाओ मैं इतनी रात को परिशान नहीं करती हूँ और ना ही शरारत राशी ने कहा और वो दोनों अपने अपने कमरे में चले गए कनिश को लगबग दो बजे नींद आई अगली सुभा राशी और उसकी मा सुमन जल्दी उठ जाते हैं और घर के कामकाज करने लगते हैं बाकि के लोग भी धीरे धीरे करके उठते हैं सबसे पहले कनिश को उठता है फ्रेश होने के बाद वो पानी पीने के लिए रसोई घर की ओर जाता है तो कौरी डोर से ही देखता है कि राशी एक कमरे में जो कि पूजा घर में सजी धजी जमीन पर बैटी है राशी को देखकर कनिश को उसमें खो जाता है राशी बला की खुबसूरत लग रही थी कनिश के कदम अपने आप रसोई घर ना जा कर सीधे पूजा घर में जाते हैं वो देखता है कि राशी जमीन पर रंगों से रंगोली बना रहे हैं कनिश चपल लेकर एक कमरे में चला जाता है क्योंकि वो इस बात से अंजान था कि इस कमरे में पूजा करते है अरे उठ गए तुम कैसे लग रही है ये रंगोली राशी ने पूछा बेहत खुबसूरत कनिश ने राशी के चेहरी की ओर देखते हुए कहा थैंक यू अपने दोस्तों को भी उठा दो और जल्दी से तयार होने के लिए कह दो हम सब मिलकर घर में ही पूजा करेंगे राशी ने कहा राशी का ध्यान एकदम कनिश के पैरो पर जाता है अरे अरे चपलत उतारो ये पूजा घर है ओ सौरी मैं नहीं जानता था मैं जा ही रहा हूँ इतना कहकर कनिश वापस रसोई घर में चला गया जल्दी सभी लोग तयार होकर पूजा घर में मिलते हैं और श्री विथप्पा देवता की पूजा करते हैं शुमन और रासी ने मिलकर अनिक प्रकार के स्वादिष्ट वेंजन बनाये थे वे सभी देवता को भोग चरहें पूजा करने की वज़े से नास्ते में देरी हुई थी और सामने इतने स्वादिष्ट पकवान देखकर देव तो बस यहीं सोच रहा था कि जल्दी से पूजा हो जाए फिर वो ये सब खाए अज सब के एक साथ पूजा करने से सब के दिलों में एक सकारत मक्ता आ गई थी और एक नई उर्जा भी पूजा करने के बाद सब ये डाइनिंग रूम की तरफ गएं देव तो बे सब इसे खाने का इंतजार कर रहा था नास्ता आते ही देव खाने पर तूट पड़ा सच में बहुत ही स्वादिष्ट बनाया है अंटी अपने परम बोला और ये दूद तो बड़ा ही टेस्टी है कनिश्क बोला ये दूद तो राशी ने बनाया है दूद ही क्या ज्यादातर सब चीज़े राशी ने ही बनायी है सुमर्ण ने कहा सभी दोस्तों ने एक याद के तौर पर सेलफी भी ली और परम भी काफी कुछ अपने कैमरे में रेकॉड करता रहा था आज का ये दिन भी कावियार परम उन्हें अपने कैमरे में रिकॉर्ड किया सभी के नास्ते करने के बाद अब इंतजार था मिस्टर लेवी और उनके स्कॉलर्स का सुबा के 11 बजे का समय हो गया था अज सभी लोग थोड़ा खुल के मुस्कुराय थे लेकिन आयूश और मयूरी के ममी पापा के चेहरे आज भ यार फोन करके उन्हें परिशान क्या करें जब उन्होंने कहा है तो वो आही जाएंगे काव्या बोली तभी आयूश चुप चाप उठकर उपर की मंजिल पर चला गया उसकी इस तरह चुप चाप उठकर जाना सभी ने नोटिस किया था पड़म ने कनिश की तरफ इशारा किया कि आयूश को क्या हुआ कनिश भी उठकर आयूश के पीछे पीछे चला गया आयूश बालकनी पर खरा अपने बाए हाथ के शर्ट उपर करके अपनी कलाई देख रहा था उसके हाथ पर एक अजीब निशान था कनिश को आता देख आयूश ने एकदम अपनी शर्ट ठ की और बाहर देखने लगा कनिश ने आयूश का हाथ देख लिया था लेकिन वो भी अंजान सा बन गया क्या हुआ भाई तु बहुत खोया-खोया सा रहने लगा है आजकर कनिश ने पूछा नहीं नहीं तो मैं तो ठीक हो आयूश ने कहा तो तु इतना चुप-चुप क्यों रहता है हम जानते हैं कि तु मैयूरी को लेकर परिशान है लेकिन हिम्मत रख सब कुछ ठीक हो जाएगा कनिश ने आयूश को दिलासा दिया आयूश ने भी हामें सिरहला दिया वैसे अगर तो थोड़ी देर अकेला रहना चाहता है तो मैं तुझे डिस्टरब नहीं लेकिन दोस्तों के साथ भी थोड़ा बोल दिया कर तुझे खुद को अच्छा लगेगा कनिश ने कहा और वहां से चला गया आयूश के हाथ पर वो निशान देखकर कनिश भी थोड़ा चिंदित था जब ये सभी दोस्त थोड़ी देर के लिए मैयूरी के माँ बाप से अल वाज कया तो उसने एकदम अपनी शर्ट नीचे कर ली थी और मेरे ख्याल से इस बारे में उससे कोई बात ना की जाए तो ही अच्छा है आयूश वैशे भी हमसे कुछ दिनों से कम ही बोल रहा है जबसे वो किस वाला वाक्या हुआ है तब से तो ज्यादा ही खोया हुआ है गनिश ने कहा ठीक है हम प्राफिसर केट से इस बारे में बात करेंगे शायद वो हमें कुछ बता सके बस जो भी हो हम जल से जल इस मुसीबत से निकल जाए अब घर की याद आती है परम ने कहा तब ही प्राफिसर केट और आने लोग एक बड़ी वैन में इश्वर चंद्र के घर पहुचते हैं आते ही वे लोग मयोरी से मिलने को कहते हैं लेकिन राशी और उसकी माँ सभी से कहती है आज हमारा पर्व है हम चाहते हैं कि पहले आप प्रशाद लें फिर ही कोई काम करें मिस्टर लेवी और उनके साथ ही राशी की आस्था का सम्मान करते हैं प्रशा के साथ केवल परहम और कनिश्क गय थे बाकि सबी दोस्त डाइनिंग रूम में बैठे हुए थे प्रफेसर केट में कमरे का दर्वाजा खोला और अंदर का जो नजारा था वो बेहद डरावना था जमीन पर मयूरी इस तरह बैठी थी जैसे कोई जानवर हो चार और दिवार पर अजीब अजीब चित्र बने थे जिन में से एक पजुजू का चित्र भी था इंपॉसिबल पहले स्कॉलर ने कहा उनमें से दुसरी वेक्तिने मयूरी के पास जाना चाहा तो मयूरी हवा में उर गई उसकी भाशा कुछ अलग थी सर उसके पास मज जाए मिस्टर लेवी ने कहा लेकिन वे नहीं माने और अपने मन में अपने पाट करने लगे धीरे धीरे मयूरी का शरी रख करने लगा और वो नीजी गिर गई यह तो अच्छा था वो बेट पर गिरी वर्नाव से बहुत जोट आती अब तीनों स्कॉलर्स मयूरी के पास जाते हैं और तभी सबी डर जाते हैं पहला विक्ति जिसका नाम रोजर था वो मयूरी के माधी को पकरने की कोशिश करते हैं लेकिन नाकाम रहते हैं मयूरी उनका हाथ पकर लेती है और जटक कर दूर करती है मयूरी का इतना उगर रोब देख मिस्टर लेवी या प्राफिसर के सबी को बहार के लिए कहते हैं वे लोग अपनी जोखिम में ना डाल कर मैयोरे के कमरे का दर्वाजा बंद करके बहार आ जाते हैं मैं तुम्हें बिल्कुल भे इजाज़त नहीं दूगा रोजर ने कहा लेकिन सर एक बार बेरी बात तो सुनिए मिस्टर लेवी बोले रोजर और उनके अन् वेन के दर्वाजा खोलते हुए मिस्टर रोजर रुके और गुस्से में कहा क्या तुम जानते हो इसमें तुम्हें तुम्हें तुम्हारी जान को भी खत्रा है तुम बेवकुफो वाली बात मत करो तो क्या हम यूँ ही एक मासुम को मरने के लिए छोड़ दे और क्या पज रोजर ने कहा मैयूरी तो पहले से ही खत्र में है और शैतन जब तक मैयूरी को मार नहीं देंगे तब तक उसके शडीर से नहीं निकलेंगे मिस्टर लेवी ने कहा तुम क्या चाहते हो कि तुम मैयूरी को ठीक करो ना मुझे नहीं लगता कि मैयूरी अब ठीक हो पाएगी रोजर ने वैन का दर्वाजा खोला और सीट पर बैठते हुए कहा रोजर किया ने दो साथे भी वैन में बैठ गए प्रफिसर कित को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि अब वो क्या करें प्रफिसर कित ने मिस्टर लेवी की और देखा तो मिस्टर लेवी ने वैन में बैठने का इशारा किया परम अर्बा की लोग ये समझ ही नहीं पा रहे थे कि आखिर इतनी जल्दी ये सब क्या हुआ ये लोग आए और चले गए और क्या सच में मैयूरी ठीक नहीं हो पाएगी दूसरी और मैयूरी की मा बुरी तरह रोनी लगी जब उन्होंने सुना की ये लोग इलाज करने से मना कर रहे हैं जाते जाते मिस्टर लेवी ने परम और बाकी लोगों की तरफ देखते हुए कॉल का इशारा कर दिया था और वे लोग वैन में वैठे चुप चाप चले गए आयोश और बाकी लोग घर के अंदर आ चुके थे और टेंशन में थे सबी डाइनिंग रोम में बैठे थे कोई कुरसी पे तो कोई सोफे पर और आयोश बाहरी खरा था यार अचानक ये सब क्या हुआ मुझे तो लगा था कि अब जल्दी सब ठीक होने वाला है देव ने कहा हाँ यार एकदम से सब खतम सा हो गया कनिश्च ने कहा मेरी मानिये तो अब हम अपनी बेटी को भुपा लेकर चलते हैं ये लोग कुछ नहीं कर सकते मैयूरी की माने कहा मैयूरी की मा की इस बात पर शबी शानती थे क्योंकि अब उनके पास बोलने के लिए कुछ नहीं था जो बाते उन्होंने बाहर सुनी उससे अब उन्हें लगी नहीं रहा था कि यहां मैयूरी का इलाज हो सकता है और मैयूरी ठीक हो सकती है मैयूरी के पिता जी ने भी हामे से रहला दिया चलो हम आज ही देखते हैं मैं भोपाल की टिकेट के लिए स्टेशन जाओंगा मैयूरी के पापा ने कहा क्या होगा अब मैयूरी की माबाप उसे भोपाल कैसे लेकर जाएंगे जबकि मिस्टर लेवी ने तो उसे कमरे से बाहर निकलने के लिए भी मना किया था और मयूरी के दोस्त अब आगे क्या करेंगे जानने के लिए सुनते रिये हमारे साथ आज़ पलेवी पॉडकास्ट के त्याना परविन जी की लिखी हुई कहानी पजल जू एक रहसमे मूर्ती का लास्ट एपिजर्ड जो की कल आने वाली है दोस्तों I am very very sorry कि दो दिन थोड़ा लेट हो गया मैंने कहा था कि संडे को आने वाली लेकिल नहीं आप आई क्यूंकि अभी चल रहा है दुर्गापूजा दुर्गापूजा का सब त्यारी करने वाली हुम है तो हम लोग वैसे सष्टी सब्तमी अश्टमी नावमी दसमी का पूजा होता है बिंगॉली लोग का और तो आप लोग सबका तो नवरात्री से स्टार्ट हो चुका है आज से ही तो आप लोगों को नवरात्री का बहुत बहुत शुब हार्दिप शुब कामना है आप लोगों का इस साल पूरा साल पूरा महीना पूरा चीत बीते यहीं मै चाहती हूँ फिर दिपावल ही आएगी बहुत सारे और तहवारे आने वाली फेस्टिबल जो कि मैंने पहले भी कहा था तो दोस्तों आप लोगों के लिए इस कहानी के बाद एक और नहीं कहाने आएगी लेकिन उससे पहले मैंने जैसे कि आप लोगों को मैं अपना ट्रू हॉडर स्टोरी बोनने वाली हूँ तो प्लीज आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज कॉमेंट में जरूर बताएगा कि आप लोग सुनना चाहते हैं कि नहीं और कैसे सुनना चाहते हैं एज एप लोगों को सुनाने वाली हूँ ये मेरी रियल हॉरर स्टोरी और अगर आप लोग भी मुझे का जरूर बहुत जलद मैं एक सबस्क्राइबर अपने सबस्क्राइबर का वी का एक कहानी मैं लेकर आँगी बहुत ही जलद वो Real Horsоров कोई बनाव बताँगी उसके बाद होगा एक और धमाकेदार कहानी का स्टार्ट जो कि वो एक ही में खतम हो जाएगा फिर मैं कोशिश करूंगी कि इसके बाद से मैं इतना ज्यादा नहीं लेकर आँ थोड़ा कम करके एपिजट्स लेकर आँ और ज्यादा से ज्यादा आप लोगों का समय का बच्छत करूं तो और मेरा भी समय बच्छत हो तो चलिए और अक्टोबर से चु प्लीज मुझे मोटिवेट कर लीजिए और प्लीज मुझे 1000 सब्सक्राइबर कर दीजिए प्लीज अब मुझे रहा नहीं जा रहा है प्लीज नहीं तो अब मैं आपको ये पजल जू का मुर्ती भेज़ दूँगी सच में अब आप लोग सोची क्या होने वाला है चलिए अब इसके लास्ट एपिजिट के साथ जो कि कल आने वाली है रात को 10 बचे ठीक तो चलिए तब तक के लिए टार्टा बाई बाई हर दे रही है खुश रही है बाई